ये देखिए ये देखिए आप, ठीक है? किसी जानवर के घुर्राने की आवाज़ आई है झाड़ियों में से। अभी देखिए। तो ऑफ कोर्स वो डर के मारे मेरे ऊपर हमला भी कर सकता था और किस्मत से मुझे मिल गया ये। गूगल को इतनी गालियाँ देने का मन हो रहा है क्योंकि
ये सफ़र काफ़ी लंबा होने वाला है तो चलिए कमर की पेटी बाँध लीजिए।
यहाँ पर रोड ही नहीं है। चुटकी काफ़ी एडवेंचरस हो गई इस बार। और देखिए आप रूट देखिए। तो hello Kutchhi army, welcome back to another video. It's Vijay and you are watching Kutchhi traveller YouTube channel. सभी लोगों को पता है कि मैं आपके लिए लेकर आया हूँ हर वक्त एक नई और unexplored जगह जो कि यूट्यूब में पहली बार आती है, ठीक है। तो आज भी हम लेके आए हैं एक ऐसी शानदार और मस्त जगह। तो जैसा कि आपने छोटा सा इंट्रो देखा, हम जाने वाले हैं उसी जगह। ये खड़ी है अपने पीछे चुटकी। चुटकी को यहाँ छोड़ के जा रहे हैं क्योंकि यार रास्ता बहुत ख़राब है। चुटकी एकदम गर्म हो गई यहाँ आते आते। तो चुटकी यार थोड़ा रेस्ट करो, आपको मिलते हैं थोड़ी देर के बाद। चलो निकलते हैं उस जगह पर। डायरेक्टली नए लोग हैं, वो क्या करना है, चैनल को subscribe करें, बाजू में दी गई घंटी को भी दबाते जाए ताकि आने वाले मेरे सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो सबसे पहले तो पिंक टी शर्ट मेरे पे कैसा जत रहा है? अगर पिंक टी शर्ट अच्छा लग रहा है तो कमेंट करके, क्योंकि बहुत दिनों के बाद मैंने ये पहना है, सालों से ये पड़ा हुआ था और पब्लिक भी बोर हो गई थी मेरे यार वो ब्लैक वाले और ग्रीन वाले शर्ट को देख देख के। तो इस बार मैंने थोड़ा सा, I hope कि मैं छपरी निभा नहीं दिख रहा हूँ <laughs> लेकिन कोई नहीं, थोड़ा यार कभी कभी चेंजेस करना अच्छी बात है। गर्मी भी काफ़ी बढ़ रही है, अभी बज रहे हैं वन थर्टी। तो चलो यार जल्दी से पहुँचते हैं वहाँ पर और आपको दिखाते हैं वो जगह। काफ़ी लग रहे हैं मेरे को अभी ये कांटे, काफ़ी अंदर हूँ मैं इस वक्त। गाइज़ इस वक्त मुझे किसी जानवर के घुर्राने की आवाज़ आई है झाड़ियों में से, थोड़ी थोड़ी आ रही, पता नहीं आप सुन पा रहे होगी कि नहीं। मुझे लगता है जल्दी से कट लेना चाहिए यहाँ से। वो क्या है गाइस, जंगली सूकर वहाँ पर है अभी, देखिए। तो मुझे भागना पड़ेगा। चलो गाइस यहाँ से निकलते जल्दी से, चलो। अभी अभी लेटेस्ट फुटेज दिखाई आपको एक जंगली सूकर की, और आपको एक एडवाइस देना चाहता हूँ कि आप अगर जंगलों में इस तरह से गए हैं कहीं पे भी ट्रैकिंग करने के लिए या कोई भी एडवेंचर के लिए, तो अगर आपको पानी का कोई भी सोर्स दिखे इस तरह से आपको तो आप सोचेंगे कि वहाँ जाके चलो पानी पी लेते हैं, लेकिन नहीं, पहले रुके, उस जगह का पूरा जायज़ा ले। जिस तरह की मैंने पहले देखा कि वहाँ पर क्या है तो मुझे वो सुअर दिख गया। ये तो अच्छा है कि मुझे दिख गया, वरना पता नहीं मेरी हालत क्या हो जाती। तो जब भी ऐसा हो तो आप पहले उस जगह का जायज़ा लें, उसके बाद ही वहाँ पर पानी पिए, ठीक है? क्योंकि ये बहुत ख़तरनाक हो सकता था अगर मैंने बिना देखे वहाँ से पानी पिया होता तो। कि जंगली सूकर जो होते हैं उसके आगे ऐसे बड़े दांत होते हैं और वो ऐसे दौड़ते हुए आते हैं और हमारे पैरों पे हमला करते हैं। वैसे तो उनकी हाइट कुछ ज़्यादा नहीं होती, लेकिन वो हमला करे तो काफ़ी कुछ नुकसान पहुंचा सकते हैं। मेरे लिए काफ़ी डेंजर हो सकता था। यूँ कह सकते हैं कि मैं मरते मरते बचा, क्योंकि अगर वो भड़क जाता तो ऑफकोर्स वो डर के मारे मेरे ऊपर हमला भी कर सकता था और कुछ भी कर सकता था, क्योंकि कोई भी जानवर अपने बचाव में किसी भी हद तक जा सकता है। तो इसे थॉर कहते हैं हमारी लैंग्वेज में, वो मार्वल वाला नहीं, दूसरा थॉर यानी कि कैक्टस। ये कच्छ में बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, कांटेदार कैक्टस। और बचपन में एक हमें डराया करते थे हमारी मम्मी और दादी कि अगर तुम अपनी बहन को मारोगे तो तुम्हारे हाथ इस झाड़ी में उगेंगे, ऐसा करके डराया करते थे हमें। तो मैं बहुत डरता था कि हम बचपन में जब बहुत मस्ती और शरारत करते थे तभी हमें मम्मी पापा डराते थे इसी पेड़ से कि तुम्हारे हाथ इसमें उगेंगे। और ये पेड़ में कुछ इस तरह से कुछ इसकी टहनियाँ हाथ के आकार की उगती हैं, जिसने भी देखी है वो नीचे कमेंट करें। गूगल को इतनी गालियाँ देने का मन हो रहा है क्योंकि मैं लगातार चलते जा रहा हूँ दो घंटे से और डायरेक्शन कुछ ठीक तरह से आ ही नहीं रही इसमें। मुझे लगता है मैं कहीं अंदर भटक गया हूँ और मेरे पास पानी भी थोड़ा है। बस देखते हैं अभी क्या होता है। आए हैं तो ट्राई करेंगे फुल वो जगह ढूंढने की, लेकिन आज ऐसा लग रहा है कि मैंने काफ़ी रिस्क ले लिया है। आई होप कि मैं पहुंच पाऊँ। एक बार वहां पहुंच के मैंने शूट कर लिया, उसके बाद वापस तो आ जाऊंगा। चलो देखते हैं क्या होता है। गाइस ये देखो मेरे को क्या मिला है। मतलब इंसान तो यहाँ पर है, ये देख के लग रहा है, लेकिन अभी फ़िलहाल कोई दिख नहीं रहा है मेरे को। पानी भी इसमें हो सकता है, चेक करते हैं। जी हाँ, इसमें पानी भी लग रहा है मेरे को। तो ये अच्छा हुआ, चलो मेरे को पानी भी मिल गया। यहाँ पर जो भट्टी देख रहे हैं मेरे पीछे, ये कोयले की भट्टी है दरअसल। मैं और किस्मत से मुझे मिल गया ये पानी की भरी हुई बोतल। जी हाँ, और ये किसी सरप्राइज़ से कम नहीं। तो अभी न जाने किसकी है, लेकिन इसको लेके ही आगे बढ़ूंगा क्योंकि मेरे पास पानी है नहीं। तो वापस यहीं पे छोड़ देंगे, या फिर ऐसा करता हूँ कि मेरी बोतल इसमें से भर लेता हूँ और फिर यहाँ से निकलता हूँ आगे, ठीक है। तो चलो थोड़ा सा पानी भाई ले लेते हैं, जिसका भी, जिसने भी यहाँ रखा है ये पानी की बोतल, भाई थैंक यू सो मच. चलो इसमें से पानी भर के निकलते हैं आगे।
का वो पहाड़, वो जो आप देख रहे हैं ना, बड़ा सा पहाड़, बस इसी पहाड़ को चढ़ना है। और भाई हालत ख़राब होने वाली है एकदम से। और मैं ढूंढ रहा हूँ यहाँ से चढ़ने का रास्ता। वैसे तो सब ट्रैकिंग करके जाते हैं, मुझे हाइकिंग करके जाना पड़ेगा। काफ़ी धूप पड़ रही है, काफ़ी धूप पड़ रही है, क्योंकि अभी अभी समर सीज़न स्टार्ट हुई है कच्छ में। और, और इस तरह से झाड़ियों में से मुझे कुछ जाना पड़ रहा है, क्योंकि यहाँ पर रास्ता ही नहीं प्रॉपर कोई। थोड़ी बहुत गलियाँ जैसे दिख रही है, वो भी किसी जानवरों द्वारा बनाई गई है। लेकिन मुश्किल में अभी भी हूँ, क्योंकि अभी भी मैंने वो डायरेक्शन ढूंढी नहीं उस जगह की, तो अभी भी मैं स्ट्रगल ही कर रहा हूँ और ऊपर ऊपर चल रहा हूँ। और एक बार नज़ारा दिखाता हूँ आपको। ये छोटी सी गुफा है क्या? हाँ गुफा है, लेकिन अभी मेरे को टाइम नहीं कि अंदर जाऊँ। इस तरह से कुछ पत्थर हैं पूरी तरह से ये घाटी में। मैं आया हूँ बहुत उस पर्वत के पीछे से आया हूँ मैं। पैरों में भी जान अभी बाकी है भाई। और आपको दिखाएं तो मेरे पैर जो है, मेरे शूज़, वो दिखने में तो बिल्कुल ज़ोरदार हैं, अच्छे हैं, लेकिन इसमें कांटे इतने चुभे हैं मेरे को कि ऐसा लग रहा है उतार के फेंक दूं और पैदल ऊपर चढ़ूं। वैसे मज़ा भी आ रहा है मुझे। ये देखिए किस तरह से पत्थर की डिज़ाइन है कुछ। गाइस तो उठते पड़ते चलते गिरते संभलते मैं जा रहा हूँ अभी उस जगह की ओर। और, रास्ते में देख रहे हैं काफ़ी शानदार नज़ारे। और मैं जूते पे हैं, मेरे जूतों पे हैं इस वक्त जो चिपके उसे हम रेड बेटिया कहते हैं, पता नहीं हिंदी में इसे क्या कहते हैं, लेकिन सत्यानाश हो गया जूते का पूरा। अफसोस कि मैं ये क्यों पहन के आया हूँ। काफ़ी कुछ झेला हूँ मैं दोपहर को। फाइनली हम लोकेशन पे है और ये जगह। तो गाइज़ आपका KutchHi TRAVELLER फाइनली पहुंच चुका है यहाँ पर। काफ़ी ऐसी परेशानियां झेलने के बाद काफ़ी सारे कांटे भी मुझे लगे रास्ते में, क्योंकि मेरे शूज़ आपको दिखाए किस तरह से वो स्पोर्ट्स शूज़ पहन के आया था। तो क्योंकि वो वाले मेरे जो शूज़ हैं वो ऑफ रोडिंग वाले वो मम्मी ने धोए नहीं थे, इस वजह से मेरे को यही पहन के आने पड़े। और यकीन मानिए अभी दोबारा मैं पहन के जाऊंगा ही नहीं, क्योंकि इतने सारे कांटे लगे मेरे को। और गाइज KutchHi Army आपको दिखा देता हूँ यहाँ का सीन।
सीरियस में डर लग रहा है यहाँ से फिसलने पर पता नहीं क्या होगा, लेकिन रिस्क है तभी तो इश्क है। पब्लिक यहाँ पर भी आती है, मतलब जिस तरह से बोतलें और प्लास्टिक की थैलियाँ पड़ी हुई थी, तो आते तो है लोग यहाँ पर। और यहाँ पर भी किसी के पैरों के निशान है। हम भी अपना फुटप्रिंट यहीं पर छोड़ेंगे, सिर्फ फुटप्रिंट और कुछ नहीं। तो ये अपना फुटप्रिंट है और यहाँ पर रेत भी है। इसे हमारी लोकल लैंग्वेज में भोकर पत्थर कहते हैं, क्योंकि ये काफ़ी नरम होते हैं और रेत की तरह बिखर जाते हैं। जैसे मैं ऐसा कर रहा हूँ, रेत निकल रही है यहाँ से। तो यहाँ पर अपनी साइन भी छोड़ेंगे, यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है। जो भी बंदे अभी देख रहे हैं, जिसको भी यहाँ पहुँचने में कामयाबी मिल गई, वो मुझे ये मेरा लेटर जो है KutchHi TRAVELLER, वो मेरे को स्क्रीनशॉट या फ़ोटो इसकी लेके मुझे इंस्टाग्राम पे शेयर करें, अगर जो भी बंदे यहाँ पर कामयाब हो गए। तो guys it's your KutchHi TRAVELLER और लेके आए हैं आपको, देखिए कैसी शानदार जगह। एक मस्त पोज लेते हैं अपने थंबनेल के लिए, ठीक है। इतना बहुत है आज के लिए, और नीचे भी चलेंगे अभी। और आप लोगों में से कई लोग बोलते हैं लोकेशन लोकेशन, तो आपको रीज़न दिखा देते हैं कि क्यों मैं लोकेशन नहीं देना चाहता ऐसी जगहों की। ये देखिए, ये देखिए आप, ठीक है। इसी वजह से मैं किसी को लोकेशन नहीं देता इस जगह की, क्योंकि बस यही काम करने आते हो आप लोग, मतलब आप लोग नहीं लेकिन जो भी लोग हैं। तो अभी जगह का ओवरऑल व्यू और इसको साथ में ले लेंगे गाइस। जब भी ऐसी कोई प्लास्टिक की बोतलें वगैरह दिखे ऐसी अच्छी जगहों पर, तो आप साथ में ले लें उसको, रास्ते में कहीं पर छोड़ दें। पूरी जगह बर्बाद कर दी है प्लास्टिक और कचरा डाल डाल के। एक तो कमेंट बनती है यार, इस जगह के लिए कमेंट बनती है ज़रूर। और यहाँ पर भी लोग बैठे हैं और यहाँ पर भी गंदगी करके गए हैं।
ये लोकेशन काफ़ी दूर है वैसे तो, कोई आने की हिम्मत भी नहीं कर सकता जल्दी से। तो गाइज निकलते हैं यहाँ से। और हाँ, एक बार तो मैं भूल ही गया, इस जगह पर जब पहुँचे हम, इसका पूरा क्रेडिट जाता है HIREN BHAI को। HIREN BHAI धन्यवाद आपका दिल से यार कि आपने हमको ये जगह की लोकेशन दी, ताकि हम लोग, मतलब मैं यहाँ पर पहुँचा इस जगह शूट करने और पब्लिक को दिखा पाया ये जगह। तो HIREN BHAI ager aap वहाँ से देख रहे हैं तो प्लीज़ ज़रूर एक बार लाइक और कमेंट भी कर दें, ताकि मुझे पता चल सके कि आप भी मेरे वीडियोस देखते हैं, ठीक है। तो यार सभी बहुत हो गया बकबक, अब मैं भी थक चुका हूँ और अब गर्मी भी काफ़ी और बढ़ रही है, तो शाम होने से पहले जल्दी से यहाँ से निकलते हैं। तो KUTCHHI ARMY स्टे ट्यून रहिएगा। चलो ख़त्म गया, टाटा बाय बाय करके निकलते हैं यहाँ से। Thanks for watching this video, see you in the next video.